नमस्कार दोस्तों, मैं सन्नी शर्मा फिर से हाजिर हूँ अपने चैनल गुरु गोरखनाथ पे। स्वागत करता सभी भाई बहनों का। आज मैं फिर से हाजिर हुआ हूँ एक नई जानकारी के साथ। आज आपको मैं जो दे रहा हूँ ये मंत्र और यंत्र दूंगा, ये सर्व कार्य सिद्धि है, हर एक काम में काम करता है। तंत्रा में छठ कर्म है तो छठ कर्मों में ही ये वाली चीज़ कार्य करती है और चलती है, आपको बता दूँ। और आप लोगों ने ये वाला जैसे बताऊंगा विधि विधि पूर्वक वैसे ही आपको करना है। सिद्ध शावर मंत्र और नवरात्रि में आप इसको सिद्ध करो या किसी शुभ बोलते हैं ना शुक्ल पक्ष यानी शुभ शुभ मुहूर्त में दिवाली से, या आप किसी वो बोलते हैं ना कि अच्छी डेटों यानी अच्छी तिथियों में ही इसको सिद्ध कर सकते हैं। और आप लोगों को बता दूं मैं, ये जो मंत्रा है ये आपको करने से पहले आप गुरु मंत्रा की एक माला है, सदगुरु महाराज गुरु गोरखनाथ जी का ध्यान, गणेश जी का, शिव बाबा का ध्यान करते हुए तैंतीस करोड़ देवी देवता का आवाहन करने के बाद आपने ये करना है। तो मंत्र आपको बोल के बता देता हूँ, मंत्र आगे आपकी स्क्रीन पे लिखा भी आएगा, आप वहाँ पे स्टॉप करके मंत्र को देख सकते हो। मंत्र है ओम आठ भुजी अंबिका, एक नाम ओंकार, खट दर्शन त्रिभुवन में, पांच पड़ावा सात दीप, चार खुंट नौ खंडन में, चंदा सूरज दो प्रणाम, हाथ जोड़ विनती करूं मम करो कल्याण। एक बार फिर से बोल रहा हूँ, ओम आठ भुजी अंबिका, एक नाम ओंकार, खट दर्शन त्रिभुवन में, पांच पड़ावा सात दीप, चार खुंट नौ खंडन में, चंदा सूरज दो प्रणाम, हाथ जोड़ विनती करूं मम करो कल्याण। सो इतना सा ये मंत्र है और आपकी स्क्रीन पे भी आ गया, आप वहाँ से भी देख सकते हो। आपको सिर्फ एक माला करनी है इसकी नित्य, आपके पास माला है ठीक है, नहीं तो हाथों की उंगली पे करना है। आगे जो आपके वो बोलते हैं यंत्र आएगा, वीडियो के बिल्कुल लास्ट में आएगा, वो यंत्र आपने वैसे बनाना है ना, आपने वो करना है अष्टगंध से, वो बोलते हैं भोजपत्र पे आपने और अनार की कलम से वो यंत्र बना लेना। यंत्र लिखना कैसे है, सबसे पहले आपने जिस खाने में मैंने भरा हुआ जैसे बना हुआ, पहले आपने एक लिखना, उसके बाद बिल्कुल कॉर्नर में दो लिखना, उसके बाद तीन लिखना, फिर चार लिखना, फिर पाँच, फिर छः, फिर सात, फिर आठ, ऐसे बढ़ना है, ना कि डायरेक्टली ऊपर से शुरू कर देना कि आठ लिख दिया एक लिख दिया, ऐसा नहीं करना। छोटी गिनती से बड़ी की ओर चलना है। और आपको इसके मैं प्रयोग भी बता देता हूँ, प्रयोग कैसे करना है। पहले आपको ये मंत्र सिद्ध करना पड़ेगा। ये यंत्र बना के आपको सामने रख के फूल नवैद यानी फूल फूल माला से माता जी का स्वागत करना। यंत्र आपने स्वास्तिक बना लेना फूलों का, उसके ऊपर आपने यंत्र रख देना। यंत्र थोड़ा बड़ा बनाना है। यंत्र बनाने के बाद आपने धूप दीप करना है यंत्र, और आपने भोग में वो बोलते हैं ना कि सात रंग की मिठाई लगा दो आप। अगर सात रंग की नहीं लगानी तो कोई भी एक मिठाई लगा सकते हो, बर्फ़ी लगा सकते हो आप भोग में। और डेली भोग देना आपको, नित्य ब्रह्मचार्य का पालना करते हुए आपको ये मंत्र सिद्ध करना है। सर्व कार्य सिद्धि है, हर एक काम में चलेगा ये मंत्र, हर एक मन, हर एक चीज़ की काट कर देगा। आप यंत्र बना के इस मंत्र को सात बार पढ़ के भी अगर किसी को दे देते हो तो आपका काम पूर्ण हो जाएगा। और अभी जो मैं आपको बताऊंगा आगे कि इसके प्रयोग कैसे हैं, आप वो ध्यान से सुन लो प्रयोग कैसे करना है। आपको क्या करना है कि चुटकी भर राग लेके तीन बार मंत्र को अभिमंत्रित करके मारने से लगी हुई आग बुझ जाएगी। अगर मान लो कि तीन बार मंत्रित किया, कहीं पे आग लगी है तो आप उस आग को बुझा सकते हो। भूत प्रेत बुखार उतार उतारना है, कोई नज़रबाजी, कोई भी दोष है तो ऐसे ही करना आपने चु, चुटकी राख लेनी है, राख आप चूल्हे की भी ले सकते हो। और अगर शत्रु आपको परेशान करता है तो आपने क्या करना है, एक नारियल लेना है, दो नींबू लेने हैं, एक पाव गुड़ लेना है और एक पैसा संदूर, अगरबत्ती और नींबू को बांध सके इतना लाल कपड़ा लेना है। शनिवार की रात को दस बजे के बाद आपने खंडे की आग जलाकर पूरब की ओर मुख करके बैठ के खंडे की राख की एक चुटकी लेके एक बार मंत्र पढ़ के शत्रु की दिशा में फेंक देना है। ऐसा तीन बार करने से, यानी कि तीन बार आपने करना है। और फिर कहें कि मेरे अमुक शत्रु का नाश करो। मंत्र बोलने के बाद आपने ये लाइन बोलनी है, मेरे अमुक शत्रु का नाश करो, और एक नींबू काट के उस अग्नि में निचोड़ देना उस कंडे पे ही। और फिर आप जो शेष एक नींबू बच जाएगा उसको और संदूर को लाल कपड़े में वो लपेट के अपने रात भर अपने सिराने रखना और सुबह अपने ब्रह्म मुहूर्त यानी तीन से साढ़े तीन से चार बजे के बीच में उठ के शत्रु के घर में रख देना, यानी कि फेंकवा देना है, जहाँ आपने किसी के थ्रू रखवा देना है, शत्रु से शांति मिलेगी। नारियल, अगरबत्ती और गुड़ किसी भी मंदिर में चढ़ा देना है, ये आपको प्रसाद में ग्रहण नहीं करना है, इस बात का आपको ध्यान रखना है। ये शत्रुनाश का प्रयोग है, हंड्रेड एंड टेन परसेंट आजमाई हुई विधि है और आपके सारे काम बनेंगे। ये मेरी नहीं, बहुत से लोगों ने आजमाई हुई विधि है। और आशा करता हूँ अगर मेरे द्वारा दी गई जानकारी आप लोगों को अच्छी लगी है तो मेरे चैनल को सपोर्ट करना, यानी कि सब्सक्राइब करना, बेल आइकन पे क्लिक करना, शेयर करना, लाइक करना, कमेंट करना। और यंत्र आपकी स्क्रीन पे यंत्र इसीलिए बना के बताया कि, कि आप किसी भी तरफ से टोटल लगाओ, इसका पंद्रह ही टोटल आएगा हर एक साइड से। तो जो पंद्रह पंद्रह बताया हो वो नहीं बनाना, जो बॉक्स में बना हुआ है, जो नौ नौ खंडों में मैंने जो भरे हुए हैं आपने वही भरना है। और जब आप ये शावर मंत्र सिद्ध करोगे, आप शावर मंत्र में भी देखना कि उसमें शब्द बोले गए हैं, जैसे कि ओम आठ भुजी अंबिका, तो आठ पहले में आ गया, एक नाम ओंकार दूसरे में आ गया, खट दर्शन त्रिभुवन में ये तीन तीसरे में आ गया, पांच पड़ावा सात दीप ये चौथे में आ गया, चार खूंट नौ खंडन में, वो देखो आप सारे इस चीज़ में आ रहे हैं। चंदा सूरज दो प्रणाम, हाथ जोड़ विनती करो, मम करो कल्याण। तो ये चीज़ जैसे बताइए वैसे ही आपने करना है, यंत्र भी सिद्ध हो जाएगा। आप उस यंत्र को पास रख सकते हो। कल को अगर किसी को दिक्कत आती तो आप नया यंत्र बना के इस मंत्रा से इक्कीस बार, सात बार या तीन बार जैसे आपको लगता है माता रानी के आगे दुआ फरियाद करके उनकी उनके आगे प्रार्थना करके आप किसी को भी दे सकते हो, सारी बाधा दूर होगी। जय गुरु गोरखनाथ, श्री शंभू जति महाराज गोरखनाथ जी बालाजी को आदेश आदेश।